रोक ले आंसूं को ये तेरी शान नहीं तकराजा बाधाओं से है मुश्किल आसान नहीं पहचान ले खुद को तुझे अपनी पहचान नहीं कर प्यार इनसान से बरना तु इनसान नहीं निकाल दे नफरत को हो इनसान शैतान नहीं लुटा दे खुशियों को बरना जीना असान नहीं मत दोरा समस्या को ये इसका निदान नहीं मिलेगी रोशनी बलीदान से तुझे इसका ध्यान नहीं दे जिन्दगी उसको दे जिन्दगी उसको देखी जिसने मुस्कान नहीं होगा सामना जुलम से होगा सामना जुलम से होना तुझे परिशान नहीं होना तुझे परिशान नहीं मार लात दुखों को मार लात दुखों को मिलेगा सम्मान अपमान नहीं मिलेगा सम्मान अपमान नहीं भागेंगी बाधाएं राह से मिलेंगी बहारें बीरान नहीं भागेंगी बाधाएं राह से मिलेंगी बहारें बीरान नहीं रोक ले आंसों को ये तेरी शान नहीं रोक लियां सुंको ये तेरी शान नहीं जी अगर थोड़ा सा समर्थन मिलता रहे तो कावेपाट का अनंद है अगर अकेला ही बोलता रहूंगा एक घंटा निकालूंगा आपको जब रसी जेलना पड़ जाएगा तो उसका तो फाइदा कोई नहीं इसने उमीद करूँगा आप थोड़ा सा बीच मिश में उस सा बर्दन कीजिए या कोई बात अच्छी लगती है तो उसके बारे में आप अपने अलोचना तुमक पनेशी दे सकते हैं उसका स्वागत रहेगा अब एक सामाजी कुरिती की और चल पड़ता हूं हालां कि बहुत सुधार आया है प्रंतु वो एक आँखों का धोखा है किसी ना किसी तरह से ये कुरिती अभी भी चली हुई है वो चलती रहेगी मेरे हिसाब से क्यों हम लोग उसको जिगो ना अपने विचारों में अपनी संस्किती में किसी में समाहित नहीं करता है ये तक है हमी जूरता है में थोड़ी कोशिश करने की अगली कविता मेरी दहेज पर आधारीत है उसकविता का शीश कर दहेज आगे बड़ो समे ने पुकारा है बिकट समस्या दहेज को मिटाना है दानब है ये निर्म महत्यारा है लाखों को बेमोत इसने मारा है लाखों को बेमोत इसने मारा है दूला बिक्ता है दुकान सजी है रहेगी कवारी बेटी नोट नहीं है मुर्झाए हैं मुखडे ओज नहीं है मुर्झाए हैं मुखडे ओज नहीं है जालिम है ये इनसान नहीं है खाली विद्ध मांग सूनी पड़ी है बरबादी सहेंगे पर आवाज नहीं है लड़का नहीं लड़का नहीं नकत इसमें जड़ी है बटोर लो यही एक घड़ी है बटोर लो यही एक घड़ी है बेची गई पहुची भी शम्शान में भारने सिंदूर बहन की मांग में जमीन बकी बेहर किये इस शैतान ने बेहर किये इस शैतान ने कल तक बस्ती थी खुशियां जहां मातम है उस जहान में उठो दानब दहेज ने तलकारा है उठो दानब दहेज ने ललकारा है हम रहेंगे या दहेज जहान में प्राण लो इमान नहीं अपना बिकवाएंगे दहेज मांगे मारला तुसको बगाएंगे तोड़कर इन घुनुनी परंपराओं को तस समाज को रहत हम पहुचाएंगे आगे बड़ो समे ने पुकारा है आगे बड़ो समे ने पुकारा है विकवाएंगे दहेज को मिटाना है ये तो गी दहेज पर बात है पर मैं देख रहा हूं कि पहले ग्यारा बारा लोग जुड़ो हुए थे अब सिर्फ तीन है चलो कोई बात नहीं मेरे को आदेश हुआ है वो तो शिरोधार्य फर्ज है हमारा हम तो कोशिश करते रहेंगे पर उमीद करूँगा कि अपने विचारों को आपस में फैला है ये दूसरी मदद करें और ये भी आपको एक सूचना जेने जा रहा हूं तीन तारिक को तीन अप्रेल को राश्री कविस संगम त्यंतर गत्र राम बन गमन यात्रा पर कारिक्रम कांगड़ा में होने जा रहा है कभी सुमिलन होने जा रहा है जिसमें आप सभी कभी होना है आमन दिल्द करता हूं जहां तक मेरी बात है मेरे पास पांस आर दस मज़े से रह सकती है आईए आपका स्वागत है और इसका रेक्रम को आप सफर बनाईए अब एक और रम्कियों चलता हूं हमारा सर्माया क्या है कलम क्या है पांच ये दस रुबेगी हुगी है पर इसको रुपे में शिन तोला जा सकता है इसे बड़ी ताकत है तो अगली कंता के शीच की मेने रखा है कलम की ताकत है मुष्टिका प्रहार से कलम तूट जाएगी किसी की धमकियों से डर जाएगी छोड देगी फर्ज अपना निभाना क्या तेरे पांगी जूती बन जाएगी छोड देगी फर्ज अपना निभाना क्या तेरे पांगी जूती बन जाएगी छोड दे गल्त फहमिया पालना कर सामना कलम का रूप तेरी कांप जाएगी कलम तो इमान धर्म है कलम तो इमान धर्म है मानम जाती की ढाल मानम जाती की ढाल है एटम परमानू हाइड्रोजन बं इसके आगे बिकार हैं क्रांती लादेती है ये कलम समझ ले अकल के अंधे शानती भी लाँसकती है ये कलम शांती भी ला सकती है ये कलम कलम कमजोर नहीं कलम कमजोर नहीं तेरे जोर से तूट सकती नहीं कलम कमजोर नहीं तेरे जोर से तूट सकती नहीं क्या ताकत है इसकी क्या ताकत है इसकी तुझे इसकी समझ नहीं तुझे इसकी समझ नहीं, कलम तो कलम है, कलम तो कलम है, इधियास रच देती है, तेरी अच्छाई बुराई, तेरी अच्छाई बुराई की कलेई खोल देती है, उठाएगा ग्या तनवार, उठाएगा क्या तलवार, धार कुंद करने को कलम की, इल्म नहीं, क्या तुझे, क्या ताकत है कलम की, क्या समझ नहीं, क्या तुझे, क्या समझ नहीं तुझे, दो बोल बोलती है, बढ़ चड़के, जो आप बाते उंची उंची कते के नो, बड़ी भारी बाते हो, ये कर देंगे, वो कर देंगे, दो बोल बोलता है, बढ़ चड़के, सजदे कर कलम के, जिसने बनाया काबिल तुझे इसके, जिसने बनाया काबिल तुझे इसके, ये कलम ही है, अगर तुने दो अक्षर पढ़ लिए है, कलम चलाना सीख लिए है, कलम का उप्योग करते हो, तो आपको इसका सम्मान करना जी, क्योंकि आपको इसी कलम में काबिल नहीं है, सजदे कर कलम के, जिसने बनाया काबिल तुझे इसके, क्रांती लाती है कलम, आजाए अपनी आई पे, बड़ों बड़ों को धूल में मिलाती है कलम, बड़ों बड़ों को धूर में मिलाती बड़ों कलम चाहे आमर कर दे या बिलुप्त कर दे चाहे आमर कर दे या बिलुप्त कर दे मत कर कोई शक कलम की सचाई पे मत कर कोई शक कलम की सचाई पे मत कर कोई शक कलम की सचाई पे झाल झाल